मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएँगे मूंगफली की गजक एकदम सॉफ्ट तरीके से, तो वो मैं आपको बताती हूँ। अगर आप चैनल पे नए हो तो बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आधा किलो मूंगफली ली है और मैंने जितनी मूंगफली लूँगी उतना ही मैं गुड़ ले लूँगी। ये देखिए, साफ़ वाला अच्छा वाला गुड़ ले लिया है और मैंने इसके टुकड़े कर लिए हैं। और ये मैंने कढ़ाई गैस पे रख दी है और अब इसकी गुड़ की बनाएँगे हम चाशनी। चाशनी को हमें लो फ्लेम पे ही बनाना है, नहीं तो हमारा गुड़ जल जाएगा और चाशनी भी टाइट हो जाएगी, तो गजक हमारी सॉफ्ट नहीं बनेगी। इस तरह से लो फ्लेम पे हम गुड़ की चाशनी बनाएँगे और इसमें दो या तीन चम्मच पानी की डाल देंगे, इससे ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है। इस तरह से इसको चाशनी बना लेंगे। तक हमारी चाशनी बनती है तब तक हम मूंगफलियों को रोस्ट कर लेते हैं। इनको लो फ्लेम पे हम रोस्ट कर लेंगे। हमें रोस्ट इनको लो फ्लेम पे ही करना है, नहीं तो हमारी मूंगफलियाँ जल जाएगी। जल जाएगी तो हमें दिखने में भी अच्छी नहीं दिखेगी और खाने में भी गजक का स्वाद बिगड़ जाएगा। इसलिए लो फ्लेम पे ही हमें इनको अच्छे से रोस्ट करना है। ये देखिए, हमारी मूंगफली सिकने लग गई है। ये देखिए, छिलके आराम से उतर रहे हैं, इसका मतलब हमारी मूंगफलियाँ सिक चुकी है। अब इनको एक बर्तन में, बड़ा बर्तन में हम मूंगफलियों को निकाल लेंगे और ठंडा करेंगे, फिर इनके ये छिलके उतारेंगे। और इधर हमारी चाशनी बनके तैयार हो रही है। पाँच छः मिनट हो चुकी है चाशनी को बनते हुए और इसको हिलाते जाएँगे हम, बार-बार चेक करते जाएँगे और इसको लो फ्लेम पे ही रखेंगे। ये देखिए, मूंगफली मैंने एक थाली में निकाल ली है और इस तरह से हाथ से इस तरह से मसलते हुए इनके पूरे छिलके उतार के साफ़ कर लेंगे हम। फटक के पूरे छिलकों को हटा लेंगे और साफ़ कर लेंगे अच्छे से। सारी मूंगफलियाँ साफ़ हो चुकी है। इस तरह से मैंने साफ़ कर ली सभी मूंगफलियों को और एक कटोरी लेंगे। कटोरी की सहायता से इनको नीचे वाले हिस्से से कटोरी से ऐसे दबाएँगे ताकि जो मोटी मूंगफली होगी हमारी वो टूट जाएगी और इससे थोड़ा चूरा भी हो जाएगा मूंगफलियों का। और इधर हमारी चाशनी बनके तैयार हो रही है और गुड़ का भी कलर चेंज हो चुका है।
अब मैं आपको बताती हूँ कि गजक को सॉफ्ट कैसे बनाते हैं। ये बेकिंग सोडा लिया मैंने एक चुटकी। ये इससे अगर आपको गजक, सॉफ्ट गजक बनानी है तो ये डाल दीजिए। अगर आपको बहुत ज़्यादा टाइट ही चाहिए, टाइट ही पसंद है तो इसे ना डालें। और सॉफ्ट गजक बनाने के लिए हम बेकिंग सोडा डालते हैं इसमें, ताकि इस गजक को बड़े बूढ़े सभी खा सके आराम से। अब डालेंगे इसमें एक बड़ी चम्मच घी की। घी मैंने देसी घी लिया है। घी डालने से एक तो हमारा ये जो गुड़ की चाशनी बन रही है वो चिपकेगी नहीं बार बार चारों तरफ़, और दूसरी हमारी गजक इससे भी और भी सॉफ्ट बनती है और गजक का टेस्ट भी बढ़ता है इससे। देखिए हमारी चाशनी बन चुकी है और इस तरह से हम चेक करें हमारी चाशनी बन के कैसे तैयार हुई है। ये देखिए जो ये लास्ट में धागे बन बन के गिर रहे हैं, इसका मतलब हमारी चाशनी बन गई है। ये धागे टाइट टाइट बनते गिर रहे हैं। अगर आपको ऐसे पता नहीं चलता है तो एक कटोरी में पानी ले लीजिए, उसमें ये चाशनी डालिए। पानी में अगर चाशनी टाइट हो जाती है तो हमारी चाशनी बन के तैयार है। अब डालते हैं इनमें मूँगफली। अब इनको हम जल्दी जल्दी हिलाएँगे। ये हमें थोड़ा जल्दी ही करना पड़ेगा यहाँ पे। और अब मैंने एक ट्रे ले ली है, उस पर घी ग्रीस कर ली है। ट्रे मैंने पहले तैयार कर ली थी। अब इसमें ये बनी हुई गजक निकालेंगे। आपके पास ट्रे न हो तो आप कोई प्लेट या थाली में भी निकाल सकते हो। अब इस तरह से हिलाएँगे, इसको चारों तरफ़ फैला लेंगे अच्छे से। अब इस तरह से हम कलछी से चारों तरफ़ बराबर सेट कर लेंगे। जितनी पतली, जितनी मोटी हमें रखनी है, उस तरह से इसको रख लेंगे। और इसको फिर एक घंटे के लिए रख देंगे। देखिए, मैंने ट्रे में इसको सेट कर लिया अच्छे से और कोकोनट पाउडर से गार्निश कर दिया है। आप चाहे तो गार्निश कर दीजिए, ना अच्छा लगे तो ना कीजिए। और अब चक्कू की सहायता से इस पर कट लगा देंगे। कट बाद में नहीं लगेगा इसमें, इसलिए पहले ही हम कट लगा के छोड़ देंगे। सेट आने के बाद में हम इसकी पीसेस को एक प्लेट में निकाल लेंगे।
देखिए, गजक बन के तैयार है। मैंने गजक की पीसेस एक प्लेट में निकाल ली है। ये देखिए, और मैं आपको एक पीस उठा के दिखाती हूँ कि ये गजक कैसी बनी है। ये देखिए, इस तरह से हमारी गजक बन के तैयार हो चुकी है। और आ, इन सर्दियों में आप सब भी ये गजक बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए ये गजक आपको कैसी लगी। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।